Good morning student, welcome to BVN e learning classes. तो स्टूडेंट आज हम फिफ्थ लेसन पढ़ेंगे, the snake and the mirror. तो स्टूडेंट ये लेसन मैं आपको पहले पढ़ा चुका हूँ, तो मैं इसकी समरी बताऊंगा। तो स्टार्ट करते हैं। एक डॉक्टर यह कहानी अपने कुछ मित्रों को सुनाता है। वह डॉक्टर एक होम्योपैथ था। डॉक्टर कहता है कि वह एक छोटे से किराए के कमरे में रहता था जिसमें बिजली नहीं लगी हुई थी। यह एक मकान का बाहर वाला कमरा था। कमरे की जो छत थी वह दोहरी ढलान वाली थी। यह छत टाइलों की बनी हुई थी। दीवार के ऊपर रखी एक कड़ी के ऊपर टिकी हुई थी। इस कड़ी के ऊपर की तरफ हर समय चूहे घूमते रहते थे। डॉक्टर कहता है कि उसकी, उसने अभी अपनी अपनी डॉक्टरी का जो व्यवसाय अभी अभी शुरू किया था। उसकी कमाई ज़्यादा नहीं थी। उसके पास केवल साठ रुपए के लगभग थे जो अपने उसने सूटकेस में रखे हुए थे। उसके पास कुछ कमीजें और धोतियां थी। उसके पास एक ही काले रंग का कोट था। गर्मी की एक रात को उसने एक होटल में भोजन किया और अपने कमरे में लौट गया। उस समय रात के लगभग दस बजे थे। उसने अपना काला कोट, सफ़ेद कमीज उतार दी। उसने अपनी सफ़ेद बनियान भी उतार दी, किंतु वह बनियान ज़्यादा सफ़ेद नहीं थी। फिर उसने कमरे के दोनों खिड़कियां खोल दी। उसने अपनी चारपाई लगाई और खींचकर दर दीवार के साथ कर दिया। वह लेटा हुआ था किंतु सो न सका क्योंकि हवा बिल्कुल बंद थी। वह उठ खड़ा हुआ। थोड़ी हवा लेने के लिए वह बाहर बरामदे में बरामदे में चला गया। वहां बाहर कोई हवा भी नहीं थी, इसलिए वह कम वह वापस कमरे में आकर कुर्सी पर बैठ गया। उसने एक पुस्तक ली और उसने मिट्टी के तेल वाले लैंप की रोशनी में मेज पर बैठकर पढ़ने लगा। मेज पर एक दर्पण रखा हुआ था। दर्पण की बगल में एक छोटी सी कंघी भी पड़ी हुई थी। डॉक्टर ने कंघी उठाई और अपने बालों को संवारा, अर्थात बालों में कंघी की। वह मेज पर बैठा हुआ था तो उसे ऊपर से कुछ आवाज सुनाई दी।
उसका ध्यान, उसने उस आवाज की ओर ध्यान नहीं दिया और दर्पण में देखता रहा। डॉक्टर कहता है कि दर्पण को वह अपने चेहरे को देखते हुए एक महत्वपूर्ण निर्णय लिया। उसने निर्णय लिया कि वह बहुत ज़्यादा अधिक सुंदर दिखाई देने लगे और सुंदर दिखाई देने के लिए वह रोजाना दाढ़ी बनाया करेगा, सेविंग करेगा, एक पतली सी मूछ भी उगाएगा। उसने दर्पण में देखा और मुस्कुरा दिया। उसे अपनी यह मुस्कुराहट बहुत ही पसंद आई, आकर्षित लगी और उसने निर्णय किया कि वह इस चेहरे पर इस मुस्कान को हमेशा के लिए रखेगा। उसे एक बार फिर ऊपर की तरफ भी वही शोर सुनाई दिया, किंतु डॉक्टर ने फिर इसकी तरफ कोई ध्यान नहीं दिया। डॉक्टर कहता है कि वह कुर्सी से उठा और उसने एक बीड़ी सुलगाई। वह कमरे में इधर उधर टहलने लगा। उसके मन में एक मधुर सा विचार आया। उसने सोचा कि वह एक महिला डॉक्टर से विवाह करेगा, शादी करेगा, जिसके पास काफी पैसा हो, जिसकी डॉक्टरी व्यवसाय भी अच्छा चलता हो। ऐसे विचार, विचार सोचते हुए डॉक्टर ने कुर्सी पर अपना स्थान दोबारा ले लिया। अब ऊपर की तरफ से कोई आवाज नहीं आ रही थी, किंतु अचानक एक मंद सी आवाज आई। ऐसा प्रतीत हुआ मानो कोई रबर की ट्यूब जमीन पर आ गिरी हो। जैसे ही उसने अपना सिर देखने के लिए घुमाया तो उसने क्या देखा? उसने देखा कि एक मोटा सांप कुर्सी की पीठ के ऊपर, उसके कंधों के ऊपर आ गया। डॉक्टर कहता है कि न तो वह उछला, न ही कांपा और उसने ना ही चीखा। वह बहुत डर गया, किंतु वहां उछलने चीखने का कोई समय नहीं था। सांप उसके कंधे के साथ साथ सरकता हुआ जाने लगा। उसने डॉक्टर की बाई बाहां के गिर्द कोहनी के ऊपर की तरफ कुंडी लगा ली। सांप ने अपना फन फैला लिया था। इसका सिर मुश्किल से ही डॉक्टर के चेहरे से तीन चार इंच की दूरी पर था। बहुत भयभीत होकर डॉक्टर ने अपना श्वास रोक लिया। वह पत्थर सा बन गया, किंतु उसका दिमाग बहुत सक्रिय था। उसने देखा कि वहां खुले दरवाजे के बाहर की तरफ अंधेरा था। उसने अपने बाएं बाजू में पीड़ा महसूस हो रही थी। उसे ऐसा महसूस हो रहा था मानो कोई आग की लठ उसकी बाहां को मसल रही हो। उसकी सब शक्ति जाने लगी थी, किंतु वह क्या कर सकता था। वह सोचने लगा कि यदि सांप उसे काट जाए तो उसे कौन सी दवाई लेनी चाहिए, किंतु वहां कमरे में कोई दवाई नहीं थी। उसने स्वयं को एक मूर्ख डॉक्टर कहा कि मैं बहुत मूर्ख हूं। शीघ्र ही सांप ने अपना सिर घुमाया। उसने दर्पण की तरफ मुंह किया और उसने दर्पण में अपना प्रतिबिंब देखा।
शायद वह अपनी सुंदरता की प्रशंसा कर रहा था। शायद यह और अधिक सुंदर दिखने के लिए मूछ रखने अथवा अपनी पलकें काली करने की बात सोच रहा था। शायद वह अपने माथे के ऊपर सिंदूर का टीका लगाने की बात सोच रहा था। डॉक्टर कहता है कि उसे किसी भी बात का निश्चित रूप से पता नहीं था। उसे इतना भी पता नहीं था कि सांप एक नर है अथवा मादा। किंतु फिर भी अचानक सांप ने डॉक्टर की बाहां पर से अपनी कुंडली हटाई और धीरे धीरे फिसलता हुआ उसकी गोद में आ गया। वहां से वह रेंगता हुआ मेज के ऊपर चढ़ गया और दर्पण की तरफ बढ़ने लगा। शायद सांप अपने प्रतिबिंब को और अधिक नजदीकी से देखना चाहता हो। डॉक्टर को ऐसा महसूस हुआ मानो उसमें फिर से जान आ गई। उसने श्वास को रोके हुए वह कुर्सी से उठ खड़ा हुआ। वह खामोशी सहित चलकर दरवाजे के बाहर गया और बरामदे में आ गया। अब वह अपना पूरा यत्न और अपना परि, अपनी पूरी ताकत लगाकर वहां से भाग लिया। वह तब तक भागता रहा जब तक वह अपने एक मित्र घर में पहुंच गया। उसने अपने पूरे शरीर पर तेल मला, स्नान किया, फिर उसने अपने वस्त्र बदले। अगले प्रातः वह अपने मित्र तथा अन्य दो एक अन्य दो लोगों के साथ अपने कमरे को आया। वह वहां से अपनी चीजें ले जाना चाहता था, किंतु उसने देखा कि वहां से ले जाने का कुछ नहीं बचा है। कोई चोर उनका जा, कोई चोर उनकी अधिकतर चीजें उठा ले गया था। कमरे की लगभग कमरे की लगभग सफाई कर दी गई थी। चोर अपने पीछे केवल एक चीज छोड़ गया था, यह थी एक डॉक्टर की गंदी बनियान। Thank you student.